आज का दिन यानी 27 अगस्त सिखों के इतिहास के लिए विशेश महत्व रखता है बता दें कि आजी के दिन सन 1604 में गुरुगरंथ साहिब की स्थापना अमरित्सर के बेहद लोग प्रियस्वर्ण मंदिर में की गई थी ये सिख संप्रदाय का प्रमुक धर्मगरंथ है इसका संपादन सिख धर्म के पाँचवे गुरू श्री गुरू अरजुन देव जी ने किया था श्री हरी मंदिर साहिब सिख धर्मावलंबियों का सबसे पावन धार्मिक अस्थल और सबसे प्रमुक गुरुद्वारा है जिसे दर्बार साहिब या स्वर्ण मंदिर भी कहा जाता है ये भारत के पंजाब के अमरित्सर शहर में इस्थित है और यहां का सबसे बड़ा आकरशन है पूरा अमरित्सर शहर स्वण मंदिर के चारों तरफ बसा हुआ है इस गुरुद्वारे का बाहरी हिस्सा सोने का बना हुआ है यही कारण है कि इसे स्वर्ण मंदिर कहा जाता है इसका नाम गोल्डन टेंपल स्वर्ण मंदिर और श्री हरी मंदिर साहिब है इसके नाम में भले ही मंदिर शब्द आता है पर इसकी नीव एक मुसल्मान पीर सूफी संथ साई मिया मीर ने रखी थी इसका पूरा उलेक सुर्ण मंदिर में लगे शिला लेकों से पता चलता है सूफी संथ साई मिया मीर का सिख धर्म के प्रती शुरू से ही जुकाव था वे लाहौर के रहने वाले थे और सिखों के पांचवे सिख गुरू अरजुन देव जी के दोस्त थे जब हरी मंदिर साहिब के निर्मार पर विचार किया गया तो फैसला हुआ था कि इस मंदिर में सभी धर्मों के लोग आ सकेंगे तब ही अरजुन देव जी ने सूफी संथ साई मिया मीर से दिसंबर 1588 में गुरुद्वारे की नीव रखवाई थी कहा जाता है कि लगभग 400 साल पुराने इस गुरुद्वारे का नक्षा खुद गुरु अरजुन देव जी ने तैयार किया था ऐसा मानते हैं कि 19. शताबदी में अफगान हमलावरों ने इस मंदिर को पूरी तरह नश्ट कर दिया था तब महराजा रणजीत सिंग ने इसकी मरम्मत कराई साथी इसकी गुम्बत को सोने की परत से सजवाया था आजी के दिन सर डोनौल्ड जॉर्ज ब्रेडमेन जिने क्रिकेट की दुनिया का डौन कहा जाता है उनका जन्म हुआ था 27 अगस्त सन 1908 को जन्में जॉर्ज ब्रेडमेन ऑस्ट्रेलिया के एक क्रिकेट खिलारी थे जिने विश्व का महानतम बल्लेबाज कहा जाता है टेस्ट क्रिकेट में उनका बल्लेबाजी का ओसत 99.97 जिसे किसी भी बड़े खेल में किसी भी खिलारी की सबसे बड़ी उपलब्धी माना जाता है उन्हें देखने के लिए रिकॉर्ड तोड भीर उमर पड़ती थी ब्रेड मैन ने अपने टेस्ट करियर में 12 दोरे शतक, 29 शतक और 13 अर्ध शतक लगाये थे इनमें चौकों की संख्या 681 थी ब्रेड मैन के 12 दोरे टेस्ट सतकों के रिकॉर्ड को कोई भी खिलाडी आज तक तोड़ नहीं पाया है सर ब्रेड मैन ने टेस्ट मैच में सबसे बड़ा स्कोर 334 रन का बनाया था जबकि प्रतम श्रेडी क्रिकेट में उनका सर्वोच स्कोर 452 रन था इनी उपलब्धियों के कारण उनको 19 नमंबर 2009 को ICC Hall of Fame में शामिल किया गया था साल 1999 में आजी के दिन सोनाली बनर जी भारत की प्रतम महिला मरीन इंजीनियर बनी सोनाली बनर जी ने 1995 में IIT का एंटरंस एक्जाम पास गिया था और मरीन इंजीनियरिंग में एडमिशन ले लिया था उन्होंने कोलकाता के करीब तरातला के मरीन इंजिनिरिंग रिसर्च इंस्टिट्यूट से कोर्स पूरा किया दिल्चस्प बात ये है कि सोनाली जिस वक्त मरीन इंजिनिर बनी उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 22 साल थे सोनाली ने एमी आराई में दाखिला लेने के समय कई मुश्किलों का सामना किया था दरसल सोनाली अपने समय की अकेली महिला स्टूडेंट थी यही कारण था कि कॉलेज प्रशासन के सामने ये मुश्किल खड़ी हो गई कि उन्हें कहां ठहराया जाए तमाम चर्चाओं और विचार विमर्ष के बाद इस बात पर सहमती बनी कि उन्हें आफिसर्स क्वार्टर में ठहराया जाएगा तब सोनाली 1500 कैडट्स में अकेली महिला कैडट्स थी इस कोर्स को पूरा करने के बाद 27 अगस्त 1999 को सोनाली भारत की पहली महिला मरीन इंजिनियर बन कर M.E.R.I.E. से बाहर निकली थी ऐसी ही तमाम रोमान्चक एतिहासिक जानकारियों के लिए बने रहे इमिज टुडे के साथ वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए